दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसी डेट फ्री यानी कि कर्ज मुक्त कंपनी बताने जा रहा हूं जिसका स्टॉक प्राइस सिर्फ फोर्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है और कंपनी ने यहाँ पे सिक्स इस टू सिक्स के रेशियो से स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक के कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो इस स्टॉक ने लास्ट एक साल के अंदर में 244% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक साल के हिसाब से कुछ ज्यादा ही अच्छे रिटर्न्स हैं। अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो 41.95 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 42.4 करोड़ की है, मतलब ये एक माइक्रो कैप कंपनी है। अगर हम बात करें स्टॉक के पीई रेशियो की तो हमें एवरेज देखने को मिल जाता है 22.9 का। वहीं जो इस स्टॉक की बुक वैल्यू है वो 21.4 रुपीस की है। कंपनी का Dividend यील्ड यहाँ पे 0% का है। अगर आप कंपनी का ROCE return on capital employed देखोगे तो 6.33% का है एंड वहीं जो आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 8.93% का है। अब कंपनी का आरओसीई और आरओई एवरेज से काफी कम है, जिसका क्लियरली मतलब हमें पता लगता है कि कंपनी ग्रोथ पर्सपेक्टिव से यहाँ पे कहीं ना कहीं स्ट्रगल कर रही है। फेस वैल्यू स्टॉक का टेन रुपीस का है एंड वहीं जो कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो है वो जीरो का है, मतलब कंपनी के ऊपर में एक भी रुपए का कर्ज जो है मौजूद नहीं है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। सिंपली हम लास्ट वन ईयर को यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस कंपनी की सेल्स की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स 9.64 करोड़ की थी, वहीं 2023 के अंदर में ये बढ़ करके 13.28 करोड़ पे आ चुकी है। तो लास्ट वन ईयर के अंदर कंपनी की सेल्स में हमें एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट नेगेटिव में था और माइनस जीरो पॉइंट एट टू करोड़ का था, वहीं 2023 के अंदर में पॉजिटिव आ चुका है एंड प्लस जीरो पॉइंट फाइव जीरो करोड़ पे आ चुका है। तो यहाँ पे काफी अच्छी बात है कि नेगेटिव से कंपनी अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट पॉजिटिव में लेके आ चुकी है। अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट लॉस था माइनस जीरो पॉइंट जीरो सेवन करोड़ का नेट प्रॉफिट था, मतलब कंपनी लॉस के अंदर में थी। एंड वहीं 2023 के अंदर में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 1.58 करोड़ का है। तो ये काफी अच्छी बात है, कंपनी लॉस से जो है नेट प्रॉफिट के अंदर में आ चुकी है। एंड लास्ट वन ईयर के अगर आप स्पेशली फाइनेंशियल्स देखते हो तो हमें अच्छे फाइनेंशियल्स यहाँ पे कंपनी के देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बात करें इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो हमारे पास में जून 2023 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में यहाँ पे 30.76% का स्टेक मौजूद है और बाकी का 69.24% का जो स्टेक है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। अब देखिए यहाँ पे आप थोड़ा सोच सकते हो, यहाँ पे थोड़ा सा आप जो है कंपनी के ऊपर में एक क्वेश्चन कर सकते हो, बिकॉज प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग लगातार जो है कम करते जा रहे हैं, जो कि किसी भी कंपनी के लिए एक अच्छी चीज नहीं है। अगर प्रमोटर्स होल्डिंग कम करें और फॉरेन इंस्टीट्यूशन या फिर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस परचेस करें तो ठीक है, बट यहाँ पे प्रमोटर्स अपना जितना भी स्टेक है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के ऊपर में डंप करते जा रहे हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी कंपनी हमें रिस्की देखने को मिल जाती है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखने के बाद में।
अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है वीर हेल्थ केयर लिमिटेड। इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five one one five two three। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में आपका जो एक स्टॉक है वो दो स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। आप इसको सिक्स इस टू सिक्स का रेशियो भी कह सकते हो। बेसिकली आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स होंगे वो सबके सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड अभी कल के दिन में ही कंपनी ने स्टॉक बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ September की होने वाली है। तो अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक बोनस का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ September से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.